कक्षा बारह इतिहास, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। एक डोज हर रोज। विद्यार्थियों, हम बोर्ड की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। आइए विद्यार्थियों, मेरे साथ जुड़िए और आगे बढ़िए। अब की बार 90 पार। विद्यार्थियों, हम सभी महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं। ये सभी प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत उपयोगी है। इनका निरंतर दोहरान करते रहिए, अध्ययन करते रहिए। आज का पहला प्रश्न, लोथल में उत्खनन का कार्य कब आरंभ हुआ वह किसने करवाया? आंसर, 1955 ईस्वी में एस आर राव द्वारा भोगवा नदी के तट पर स्थित लोथल में उत्खनन का कार्य आरंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर टू, पुरोहित राजा से क्या अभिप्राय है? आंसर, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पुजारी की सिर वाली प्रतिमा को पुरोहित राजा की संज्ञा दी जाती है। मेसोपोटामिया के लेखों में बहरीन द्वीप के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? आंसर, दिलमुन। मेसोपोटामिया के लेखों में हड़प्पा क्षेत्र के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया गया है? आंसर, मेलुआ। मेसोपोटामिया के लेखों में ओमान के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? विद्यार्थियों, ओमान के लिए मगान शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न, अग्रहार से क्या तात्पर्य है? अग्रहार व्यवस्था दक्षिण भारत में प्रचलित थी। अग्रहार उस भूभाग को कहते थे जो ब्राह्मणों को दान में दिया जाता था, जिस पर ब्राह्मणों से भूमि कर अथवा अन्य प्रकार के कर नहीं वसूले जाते थे। ब्राह्मणों को स्वयं स्थानीय जनता से कर वसूल करने का अधिकार था। अभिलेख किसे कहते हैं? आंसर, अभिलेख उन्हें कहते हैं जो पत्थर, धातु अथवा मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर खुदे होते हैं। अभिलेखों में प्राय उन लोगों की उपलब्धियां, क्रियाकलाप अथवा विचार लिखे जाते हैं जो उन्हें बनवाते हैं। धम्म क्या है? आंसर, मौर्य सम्राट अशोक ने अपनी जनता के नैतिक उत्थान के लिए जिन आचारों की संहिता प्रस्तुत की उसे धम्म कहा जाता है। अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? पाणिनि द्वारा अष्टाध्यायी लिखी गई है। यह संस्कृत व्याकरण की पुस्तक है। नाट्य शास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? लगभग 300 ईस्वी में भरत मुनि द्वारा नाट्य शास्त्र संस्कृत भाषा में लिखा गया है। म्लेच्छ किसे कहा गया है? मध्य एशिया से भारत में आई जातियों को ब्राह्मणवादी व्यवस्था में म्लेच्छ कहा गया है। चांडाल से क्या अभिप्राय है? प्राचीन समय में शवों की अंत्येष्टि करने एवं मृत पशुओं को छूने जैसे कार्यों को करने वाले लोगों को चांडाल कहा जाता था। वर्ण व्यवस्था वाले समाज में इन्हें सबसे निम्न स्थान पर रखा गया था।
हस्तिनापुर का उत्खनन कार्य किसने करवाया? आंसर, पुरातत्ववेत्ता बीबी लाल ने उन्नीस सौ बावन में मेरठ ज़िले, उत्तर प्रदेश के हस्तिनापुर गाँव का उत्खनन का कार्य करवाया। बहिर्विवाह पद्धति क्या है? गोत्र से बाहर विवाह करने को बहिर्विवाह पद्धति कहते हैं। इब्न बतूता को चीन क्यों भेजा गया? आंसर, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के आदेश पर तेरह सौ बयालीस ईस्वी में इब्न बतूता मंगोल शासक के पास सुल्तान के दूत के रूप में चीन गया। पीटर मुंडी किस देश का यात्री था? आंसर, इंग्लैंड। क्वेश्चन सेवनटीन, दंत कथा से क्या अभिप्राय है? आंसर, वह बात जो परंपरा से लोग सुनते आए हों, पर जिसके ठीक होने का कोई प्रमाण ना हो, दंत कथा कहलाती है। क्वेश्चन एटीन, बलाहार कौन थे? आंसर, बर्नियर के अनुसार भारत में भूमिहीन श्रमिकों को बलाहार कहते थे। अगला प्रश्न, उलूक एवं दावा में अंतर स्पष्ट कीजिए। आंसर, उलूक अश्व डाक व्यवस्था को कहा जाता था, जबकि दावा पैदल डाक व्यवस्था को कहा जाता था। उलूक प्रति चार मील की दूरी पर स्थापित राजकीय घोड़ों द्वारा चालित होती थी। दावा में प्रति मील तीन अवस्थान होते थे। कुदिरई चेट्टी कौन थे? आंसर, विजयनगर में घोड़ों के स्थानीय व्यापारियों को कुदिरई चेट्टी कहा जाता था। विजयनगर में शासकों को किस नाम से जाना जाता था? आंसर, राय। विजयनगर आने वाले किन्हीं तीन यात्रियों तथा उनके देशों के नाम बताइए। आंसर, अब्दुल रजाक फारस से, निकोलो कॉन्टी इटली से तथा डोमिंगो पेस इटली से। हजारा मंदिर कहाँ स्थित था? हजारा मंदिर विजयनगर के राजकीय केंद्र में स्थित था। विजयनगर में सभा मंडप क्या था? आंसर, सभा मंडप ऊँचा मंच है जिसमें पास पास तथा निश्चित दूरी पर लकड़ी के स्तंभों के लिए छेद बने हुए हैं। इन स्तंभों पर टिकी दूसरी मंजिल तक जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई थी। स्तंभों के एक दूसरे के पास होते से बहुत कम खुला स्थान शेष रहता था। इस कारण स्पष्ट नहीं है कि मंडप किस प्रयोजन के लिए बनवाया गया था। अगला प्रश्न, अमला कौन था? राजस्व एकत्रित करने वाला जमींदार का अधिकारी अमला कहलाता था। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, बंगाल के धनी किसानों को किस नाम से जाना जाता था? आंसर, जोतदार। ब्रिटेन में कपास आपूर्ति संघ की स्थापना कब हुई? आंसर, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। अवध में लॉर्ड वेलेजली द्वारा सहायक संधि कब लागू की गई? आंसर, 1801 ईस्वी में। रिलीफ ऑफ लखनऊ क्या है? आंसर, अठारह सौ उनसाठ ईस्वी में थॉमस जॉन्स बर्कर द्वारा बनाया गया चित्र रिलीफ ऑफ लखनऊ, लखनऊ की राहत में अंग्रेजों को बचाने एवं विद्रोहियों को कुचलने वाले अंग्रेज नायकों का चित्रण किया गया है।
आज का अंतिम प्रश्न, नाना साहब कौन थे? अठारह सत्तावन के विद्रोह में उनका योगदान बताइए। आंसर, नाना साहब पेशवा बाजीराव द्वितीय के उत्तराधिकारी थे, जिन्होंने अठारह सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में विद्रोही सिपाहियों एवं शहर के लोगों का नेतृत्व किया। अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के अंत में जब विद्रोह असफल हो गया, तब वह नेपाल चले गए। विद्यार्थियों, आज अपने महत्वपूर्ण प्रश्न किए हैं। सभी प्रश्न आपके बोर्ड की परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी है। इनका निरंतर दोहरान करते रहिए, अध्ययन करते रहिए। शीघ्र ही नए प्रश्नों के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।